नमस्कार दोस्तों, इनकी एज थर्टी टू इयर्स है। ये एक ऐसा पाम है जो साइनें अच्छी होने के बावजूद ये बहुत पैसा कम कमा रहे हैं। इनको लीगल रूप से मिलता है ओनली फिफ्टीन थाउजेंड, अनलीगल दस पंद्रह हज़ार और कमा लेते। कंपनी की तरफ से हाउस और ये सब खाने का खर्चा वर्चा गिना ले तो सब मिला के हिसाब किताब पचास हज़ार के आसपास से चालीस से पचास हज़ार का बैठ रहा है, इससे ज़्यादा का नहीं बैठ रहा। ये जहाँ रह रहे उसका भी रेंट कंपनी दे रही है और बहुत सारी दूसरी फैसिलिटियाँ भी मिल रही है, पर पगार केवल पंद्रह हज़ार दे रही है। तो केवल साइन आने से ही व्यक्ति उन्नति हो जाता है ऐसा नहीं है, पर साइनें है तो समझ सकती एक बिजनेस माइंड जैसी है। इनसे बात करो तो कंप्लीट बिजनेसमैन ही लगते हैं। तो साइनें इतनी बुद्धि प्रतिभा दे रही है, पर अभी फिलहाल धन रेखा में दम नहीं है तो ये ग्रोथ नहीं ले पा रहे। पर जैसे ही धन रेखा अच्छी होगी इनको ग्रोथ भी मिलनी चालू होगी और जीवन में उन्नति भी होते हुए दिखेगी इनको। इनके सवाल है, <coughs> घर कब बनेगा, पैसा आएगा कि नहीं आएगा पैसा, मैं वो सब समय बताऊंगा और घर भी बनेगा आपका, वो भी मैं दिखाऊंगा। बहुत परेशान हूँ जब से शादी हुई है। इनका jupiter mount हद से ज़्यादा खराब है, तो नेचुरल है परेशानी तो होगी, मैं इसका उपाय दे दूंगा। दो हज़ार दस से काम कर रहा हूँ पावर प्लांट में, पैसा कुछ भी नहीं बचा, लाइन ही नहीं है पैसा बचने की। अभी क्या ठेकेदार बन पाऊंगा? पैंतीस के आसपास से आपकी धन रेखा उत्तम हो रही है, मैं वो आपको वीडियो में दिखाऊंगा। वहाँ से उन्नति होते हुए जीवन में दिखेगी और उसके दो तीन साल पहले थोड़ी थोड़ी दिखेगी। दो साल पहले चोरी का इल्ज़ाम लग चुका है। दो हज़ार उन्नीस में कंपनी ने बुलाकर फिर से रखा, छोटी सी राहु रेखा ने काटा था, वो हिसाब से कोई ना कोई प्रॉब्लम आई होगी। और जब धन रेखा में दम नहीं होता तो बहुत सारी प्रॉब्लम है जीवन में आती रहती है। अब इनके पाम का एनालिसिस करते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी धनुषाकार रेखा बने या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है। ये ठेकेदार के नीचे हाथ, हाथ के नीचे काम कर रहे हैं और इनको ठेकेदार बनना है, और इनके पीछे आए हुए लोग ठेकेदार बन चुके हैं, इनसे कम पढ़े लिखे। तो जब तकदीर महान होती है, व्यक्ति महान नहीं होता। और ये भी बनेंगे ठेकेदार, पर थोड़ा सा समय है।
और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है, बहुत मेहनती होते हैं ऐसे लोग, मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते हैं जहाँ जरूरत होती है, और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। और कहीं ना कहीं थोड़े से फैलेंज बड़े हैं तो एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होंगे। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है और समय कैसा भी चले जीवन का आनंद लेने वाले लोग होते हैं। ये उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, उसमें ये पंद्रह से बीस प्रतिशत की कमी पाई जाती होगी। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते, पर राहु रेखाओं के लिए इनका जो नॉर्मल बिना इंक है उसमें बहुत अच्छी तरह से समझ में आ रही है। ये जब किसी के हाथ में लाइन हो तो ऐसे लोग बुढ़ापे में भी अच्छी इनकम करते हैं और इनके हाथ में भी वो लाइन है। यहाँ पर उभार ज़्यादा है तो नाम के प्रति जिज्ञासा ज़्यादा रहती है और ये लाइनें बिजनेस माइंड भी बनाती है, वाणी भी अच्छी होती है इनकी। और यहाँ पर उभार हो तो ये नाम के प्रति बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती है, छोटा भी काम करे तो इनको लगता है मेरा नाम होना चाहिए। सन माउंट पे दूसरी साइनें तो नहीं है, पर इनको ईश्वर ने बहुत अच्छी साइन दी है और ये खानदानी अमीर भी है, जमीन जायदाद सब कुछ है, पर जब खुद को सफलता धन रेखा में ही दम नहीं है तो कहाँ से मिलेगी। संपन्न परिवार से है। ये देखिए एक बढ़िया सी साइन यहाँ बनी हुई है। ये क्लोजअप में बड़ी दिख रही है पर इतनी बड़ी नहीं है, पर फिर भी काफ़ी व्यवस्थित है। और एक और व्यवस्थित साइन इनके हाथ में है। और जब धन रेखा पर आऊँगा तो धन रेखा भी, जब इतनी अच्छी साइन होकर परिवार संपन्न है, परिवार के लोग भी संपन्न है, सा, सारे उच्च पोस्ट पर है, तो और इनसे भी बात करो तो लगता नहीं कि व्यक्ति इस स्तर का काम करने वाला व्यक्ति होगा। यानी डेढ़ दो लाख कमाने वाला व्यक्ति जिस तरह से बात करता है वैसी टोन है इनकी बात करने की। और ये भी भविष्य में कमाएंगे नहीं कमाएंगे ऐसा नहीं।
तो ये सारी वस्तु है। धन रेखा पर आऊँगा तो आपका आश्चर्यचकित लगेगा कि ऐसी भी धन रेखा होती है। यहाँ पर थोड़ा सा भी उभार हो तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता, आलस्य आता है। और शनि पर्वत पर कंटिन्यू चलने वाली लाइन है तो बुढ़ापे में भी इनकम आती रहेगी। jupiter mount हद से ज़्यादा, ये देखियो अभी इस हाथ में भी राजा लूप है। ये सारी सुख साहिबी मिलती है। आप सोचिए, कंपनी इनको रहने का घर दे रही है, खाने पीने का खर्चा दे रही है, तो ये राजा लूप भी ये खेल करवाता है, पर ऐसे कम इनकम है। jupiter mount हद से ज़्यादा खराब है, ये पारिवारिक और सांसारिक समस्या देता है। मैं इनको उपाय दे दूंगा इसका। ये लाइन कंटिन्यू प्रोग्रेस की लाइन है, ये आपको कंटिन्यू प्रोग्रेस देगी और कभी बहुत ज़्यादा नीचे गिर भी गए, इससे ज़्यादा खराब स्थिति तो आपके हाथ में नहीं है जो आप गुजर चुके हो, तो ये व्यक्ति को गिरने नहीं देती। किसी को बता भी दिया आपने कि मेरी स्थिति ऐसी है तो वो भरोसा भी नहीं करता इस लाइन के कारण, यानी नाम खराब नहीं होने देती। और एक लाइन, दो लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम, palmistry, astrology, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है, प्लस सेवा भाव और धार्मिकता। अंदरूनी मंगल बहुत ज़्यादा उभार है, तो ऐसे लोगों के शरीर में एनर्जी एक स्पोर्ट्स पर्सन या सैनिक की तरह होती है। हाँ, इनमें एक माइनस पॉइंट जरूर होता है, अपशब्द बोलने की आदत होती है। टीनेज में और जवानी में भरपूर ये अपशब्द बोलते हैं, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कम होता है, पर एकदम निकलता नहीं। भारी मंगल देखिए कितना उभार है, जब किसी से मिलते होंगे तो इतनी एनर्जी के साथ मिलते होंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता होगा, उसको लगता होगा मैं इनको 20 साल से जानता हूँ। इतनी एनर्जी के साथ मिलने वाले लोग होते हैं ये लोग। और ये 100% आपको ये मंगल आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड भी बेनिफिट कराएगी आपको। चंद्र पर्वत भी अच्छा है, आपको विदेश घूमने का अवसर भी मिलेगा। इतना अच्छा चंद्र पर्वत हो तो 100% मिलता है। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, ये सारा एडवांटेज होता है। अच्छे परचेसर होते हैं, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। हाँ, मनी ट्रायंगल इनके हाथ में नहीं है, तो fish sign वालों को ना भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। शुक्र पर्वत भी अच्छा है। ये व्यक्ति को कपड़े अच्छे पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा शौक ऐसे लोगों को होता है। गर्मी पसंद ना आना, लग्जरियस लाइफ का शौक, और उसे पूरा भी करते। अब आपकी जो जॉब है वो हिसाब से ये लाइन शो नहीं कर रही है। ये स्थिर जॉब वाले आप इस इंसान हो, पर ये ट्रैवल आपको ज़्यादा कराएगी भविष्य में, ट्रैवलिंग भरपूर कराएगी। या तो आप पैसा कमा के ट्रैवलिंग करोगे, दो में से कोई ना कोई चीज़ होगी, क्योंकि ये लाइन ट्रैवलिंग कराती है, इस तरह का फोर्क। अब आपकी हृदय रेखा को देखते हैं। हृदय रेखा में दो फोर्क बन रहे, ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते। और यहाँ से अगर देखा जाए तो यहाँ से हृदय रेखा शुरुआत हो रही है, तो शनि पर्वत से होती है। तो व्यक्ति सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, कामुक भावना, और तीसरी वस्तु रहती है कभी-कभी फिजिकल बनना, यानी हाथ पैर उठाना। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये लाइन है फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब आपकी माइंड लाइन को देखें तो पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है। और माइंड लाइन जिस तरह से चल रही है, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता आती जाएगी। थोड़ा सा ज़्यादा दबाव आने पर गुस्सा भी आता होगा आपको, बहुत जल्दी नहीं पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आने पर गुस्सा आता होगा। और काफ़ी अच्छी माइंड लाइन है, तो बुद्धि प्रतिभा के धनी भी होंगे आप। अब इनकी राहु रेखाएँ जो है वो यहाँ पर इस फोटोग्राफ में बहुत अच्छी तरह से दिख रही है, और ऑफशूट उसमें अच्छी तरह से दिख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मैच करने की मैं कोशिश करता हूँ। ये लाइन ने आपके जीवन में सहनाई बजी। ये नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी उसी के आसपास, शादी के आसपास के पीरियड में, एक आध साल प्लस माइनस। उसके बाद ये लाइन ने 2018 में आप पर आरोप लगवाया, ये राहु रेखा थी। उससे भी बड़ी राहु रेखा अभी वर्तमान में चल रही है, ये भी आपको डिस्टर्ब करके रखती होगी। ये भी पूरे साल की रेखा है, ये आपको परेशान करेगी। उसके बाद 35 में एक राहु रेखा है, 34 या 35 में।
एक थर्टी सेवन से लेकर हाँ, इस रेखा ने आपको डिस्टर्ब किया 2018 में। उसके बाद अभी वर्तमान में भी एक राहु रेखा है जो छोटी है। उसके बाद एक छोटी सी रेखा 35 में, 37 में और 35 के आसपास ही एक ऑफशूट है। ये कोई ना कोई नया कार्य आपके जीवन में करवाएगी। और ये 40 तक छोटे छोटे ऑफशूट है, छोटे छोटी राहु रेखा है। मैं वापस दिखाता हूँ। ये देखिए, एक, दो और तीन, ये छोटी छोटी राहु रेखा है, आपको बीच बीच में एक दो महीना तीन महीना डिस्टर्ब करेगी। उसके बाद एक 43 में है, 45 में है, 48 में है, 50 में है और 52 में है। उसके बाद 56 में ऑफशूट है और इसके पहले भी ऑफशूट है, वो मैं दूसरे फोटोग्राफ में दिखाऊंगा। और एक 67 में ऑफशूट है। तो ज़मीन जायदाद का तो सुख आपके हाथ में लिखा हुआ है। अब यहाँ पर देखिए, ये 35 या 37 का ये ऑफशूट है, उसके बाद भी है, उसके बाद भी है, उसके बाद भी है, ये है, ये है, ये है। पर एक फोटोग्राफ में सारी वस्तुएं न दिखने के कारण एज नहीं बता पा रहा हूँ, पर 35 या 37 से ये ऑफशूट आपके चालू हो रहे हैं। तो अप टू 67 तक ये ऑफशूट है, यानी प्रोग्रेस लाइन है। तो आपको बीच बीच में सफलता भी मिलेगी, प्रॉपर्टी के योग भी बनेंगे, कोई चिंता वाली बात नहीं है। अब आपकी धन रेखा पर चले। ये देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक धन रेखा में दम ही नहीं है। तो व्यक्ति कहाँ से विकास करेगा, कहाँ से पैसा बचाएगा? और वर्तमान में तो एकदम ही डिस्टर्ब है और बहुत सारे कट लग रहे हैं।
ट्वेंटी सेवन के आसपास से तो भरपूर कट लग रहे, उसके पहले तो भी थोड़ी सी ठीक थी। अप टू ये कंडीशन यहाँ तक है और यहाँ पर आपके थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स में आपके जीवन में बदलाव आएगा, यहाँ से आपकी उन्नति चालू होगी। इसके पहले कुछ उन्नति मुझे दिख नहीं रही है। और यहाँ से जो उन्नति चालू होगी फिर एक कट आएगा, ये आपको नुकसान भी देगा। दो बार नुकसान जाएगा आपका फोर्टी वन के आसपास, दो बार। और इसके बाद थोड़ा सा एक्सपेंस बढ़ेगा यहाँ पर, पर थ्रेड है यानी बीच में धागा है, यहाँ तो धागा ही नहीं है, तो केवल एक्सपेंस बढ़ेगा यहाँ पर। उसके बाद एक कट लगेगा आपके, ये 99% इन्वेस्टमेंट का कट है 48 या 49 के आसपास। और ये लाइन सीधी चलकर और यहाँ से और विकास होना चालू होगा आपके जीवन का। और फिर बुढ़ापे में भी लाइन थ्रेड है आपके हाथ में, तो कोई चिंता की बात नहीं। बस ये इतना यहाँ तक कष्ट उठा लो आप, 35 36 तक कष्ट उठा लो, उसके बाद परिवर्तन आएगा आपके जीवन में, उन्नति आते हुए दिखेगी। तब तक आप जैसा चलता है चलने दीजिए, ज़्यादा रिस्क मत लीजिए। यहाँ से जीवन परिवर्तन आते हुए दिखेगा। बाकी छोटी छोटी राहु रेखा आएगी, वो बीच में डिस्टर्बेंस लाएगी, उसे केयर करने की ज़रूरत नहीं, कहीं ना कहीं रुकावटें भी आएगी, पर साथ में प्रोग्रेस लाइनें भी भरपूर है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।